हेलो फ्रेंड्स, एक बार हम फिर से हाजिर हैं वीडियो लेके। My name is Ashish and welcome to my YouTube channel Hunger Studies. तो दोस्तों, आज हम Armed Training Institute of India के ऊपर वीडियो लेके आए हैं। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें और आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो हम लाते रहेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले आज हम NDA के बारे में बात करेंगे। National defence academy Khadakwasla Pune, established सात दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे, मोटो सेवा परमो धर्मा, इंग्लिश में सर्विस बिफोर सेल्फ। तो National defence academy संयुक्त सेवा अकेडमी है, जहां तीनों सेनाएं के कैडेट्स थल सेना, नौसेना और वायु सेना के प्रशिक्षण एक साथ आगे कमीशन पूर्व प्रशिक्षण के लिए अकेडमी जाते हैं। यह दुनिया में पहली त्रिकोणीय सेवा अकेडमी है। तो दोस्तों, इसके बाद हम बात करते हैं National Defence College New Delhi, established सत्ताईस अप्रैल 1960, मोटो बुद्धि रहस्या बलमतस्या, इंग्लिश में wisdom is strength. The National Defence College of New Delhi में स्थित राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज भारतीय सशस्त्र बलों और भारत की सिविल सेवाओं के अधिकारियों के लिए सामरिक अध्ययन की सर्वोच्च पीठ है। यह कॉलेज भारत सरकार को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों में कार्यनीतिक नेतृत्व प्रदान करता है तथा रक्षा संबंधी मामलों में एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है और भारत के रक्षा दृष्टिकोण को निर्मित करने में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो आगे हम बात करते हैं College of Defence Management CDM Secunderabad Telangana. इस फॉर्मर नेम, इसका पहले का नाम था इंस्टीट्यूट ऑफ Defence Management. इसका motto victory through excellence. Established December 1970। College of Defence Management एक प्रमुख त्रिपक्षीय सेवा संस्थान है जो रक्षा सेवाओं के अधिकारों का प्रबंध प्रशिक्षण देता है। यह भारत के रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रायोजित एक शैक्षिक संस्थान है जो भारतीय सशस्त्र बलों के अधिकारियों को वैज्ञानिक और प्रबंधन शिक्षा प्रदान करता है। यह संस्थान जिसे सशस्त्र बलों को रक्षा प्रशिक्षण के लिए एशिया का एकमात्र विशिष्ट कॉलेज माना जाता है। तो आगे हम बात करते हैं College of Military Engineering CME Pune Maharashtra. इसका former name School of Military Engineering, established 1943। CME सैन्य इंजीनियरिंग कॉलेज भारतीय सेनाओं के इंजीनियरिंग का प्रमुख तकनीकी और सामरिक प्रशिक्षण संस्थान है, जिसमें लड़ाकू अभियंता और सैन्य इंजीनियरिंग सेना सेवा, सीमा सड़क इंजीनियरिंग सेवाएं, BRES और सर्वेक्षण शामिल हैं। तो आगे हम बात करते हैं Rashtriya indian military college Dehradun. तो इसके बारे में इसका इस्टेब्लिश्ड 1922, मोटो बल विवेक, स्ट्रेंथ एंड कॉन्साइंस। तो RIMC राष्ट्रीय भारतीय सैन्य कॉलेज भारत में दून घाटी Dehradun में स्थित लड़ा लड़कों के लिए एक सैन्य स्कूल है। R I R I M C राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी है, भारतीय नौसेना अकेडमी और उसके बाद भारतीय सशस्त्र बलों के लिए एक सहायक संस्थान है।
तो इसका आप यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं बीच में आर I M C की। इसके बाद हम बात करते हैं Indian military academy Dehradun, established एक अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस, मोटो वीरता और विवेक, valour and wisdom. Indian military academy यह ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी है। I M A के पास उन्नीस सौ नहीं सॉरी सोलह सौ पचास क्षमता है। अब प्रवेश मापदंड के आधार पर कैडेटों को तीन से सोलह महीने के बीच के प्रशिक्षण पाठ्यक्रम से गुजरना पड़ता है। I M A कैडेटों पर पाठ्यक्रम पूरा होने पर स्थायी रूप से लेफ्टिनेंट के रूप में सेना में कमीशन किया जाता है। तो आगे हम बात करते हैं armed force medical college A F M C Pune, established 1948, motto सर्वे संतु निरामयः, ये संस्कृत में है और इंग्लिश में इसका लेट ऑल बी हेल्थी। तो armed force medical college Pune सशस्त्र बल चिकित्सा महाविद्यालय पुणे भारत में महाराष्ट्र राज्य में मेडिकल कॉलेज है। यह कॉलेज भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा प्रबंधित किया जाता है। संस्थान प्राथमिक रूप से चिकित्सक स्नातक और स्नातक कोर, दंत स्नातक कोर, नर्सिंग कैडेटों और पैरामेडिकल स्टाफ को प्रशिक्षण प्रदान करता है। यह संस्थान सशस्त्र बलों को विशेषज्ञ विशेषज्ञों और सुपर विशेषज्ञों का पूरा पूल उपलब्ध कराने के लिए जिम्मेदार है। तो दोस्तों आगे हम बात करते हैं officer training academy O T A Chennai and Gaya Bihar. फिलहाल गया बिहार तो अब बंद हो चुकी है। तो हम बात करते हैं इस्टेब्लिशमेंट। पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को ओ टी ए चेन्नई का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था और ओ टी ए गया चौदह नवंबर दो हज़ार ग्यारह को। Motto sir serve with honour O T A Chennai का, और ओ टी ए गया का मोटो है शौर्य ज्ञान संकल्प, valour wisdom and resolve. O T A तो ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी भारतीय सेना के प्रशिक्षण प्रतिष्ठान है जो शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए प्रशिक्षित अधिकारियों अधिकार आधिकारिक है। ओटीए में उनचास सप्ताह का पाठ्यक्रम फौजी चिकित्सा कोर के अलावा सेना के सभी शाखाओं के लिए स्नातक तैयार करता है। दिसंबर 2019 में ओटीए को रक्षा मंत्रालय ने बंद करने के आदेश दे दिए थे। इसके बाद हम बात करते हैं high altitude warfare school Gulmarg Jammu and Kashmir, establishment दिसंबर 1948। यह हाई एल्टीट्यूड वारफेयर स्कूल भारतीय सेना का प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है। 1948 में भारतीय सेना ने गुलमर्ग में एक स्की स्कूल की स्थापना की, जो बाद में स्नोक्राफ्ट और शीत युद्ध में विशेषज्ञता प्राप्त भारतीय सेना का उच्च स्तरीय युद्ध स्कूल बन गया। यह एक ऐसे क्षेत्र में है जहां हिमस्खलन होने की संभावना है। यूएसए, यूके, जर्मनी तथा अन्य देशों के चुने हुए सैनिक विशेषज्ञ प्रशिक्षण के लिए नियमित रूप से यहाँ आते रहते हैं। तो दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं counter insurgency and jungle warfare school Vairengte Mizoram.
Established उन्नीस सौ सतासठ। Motto fight the guerrilla like guerrilla. Vairengte Mizorem में भारत की आतंकवादी विरोधी युद्ध, विशेषकर उग्रवाद तथा छापामार युद्ध में विशेषज्ञता प्राप्त भारतीय सेना का प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान है। विश्व के प्रमुख संस्थान विश्व के अग्रणी आतंकवाद विरोधी प्रशिक्षण संस्थानों में से एक है। ये आप देख सकते हैं इसकी पिक्चर। तो दोस्तों हम आगे बात करते हैं army war college Mhow Mhow, army war college Mhow, Madhya Pradesh. Establishment एक अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर। इसका पहले का नाम है कॉलेज ऑफ कॉम्बैट। उसके बाद इसको इन्फेंट्री स्कूल भी बोला जाता है। उसके बाद ARMY war college, जब इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ 1971 में तो स्टार्टिंग में इसका नाम कॉलेज ऑफ कॉम्बैट था और उसके बाद 1988 से इसका नाम बदलकर इन्फेंट्री स्कूल रख दिया गया और 2003 में फिर से एक बार इसका नाम बदल के ARMY war college रखा है, जो आज तक चल रहा है। इसका मोटो है enter into battle with resolve. Army war college Mhow, यह युद्ध कॉलेज, यह एक युद्ध कॉलेज है माऊ में, माऊ Madhya Pradesh. महू भारतीय सेना का एक युक्ति संगत प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान है। ये सेना के लिए रणनीति और रसद के लिए अवधारणाओं और सिद्धांतों का विकास और मूल्यांकन करता है। तो दोस्तों आज हमारी वीडियो यहीं समाप्त हुई और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और जाते जाते मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट में दे दीजिए, कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। तो आज का क्वेश्चन है कि रसिया का नेशनल स्पोर्ट्स क्या है? What is the national sports of Russia? Comment box में मुझे इसका आंसर दीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में आपके साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.